highcourt इलाहाबाद में हमारा मामला पड़ा हुआ है। 2018 में 19 की रिट हमारी पड़ी हुई है।
अच्छा।
ग्रामीण और शहरी को चैलेंज किया हमने।
अच्छा,
उसके बाद अभी हमने अपनी फसल बोने के लिए अपने जीवन यापन करने का हमारा साधन जो है कृषि है, हम कृषि पर ही निर्भर हैं।
ने जो कोर्ट में मामला डाल रखा है उससे आपको न्याय मिलेगा? क्या
बिल्कुल मिलेगा, न्याय मिलेगा, पूरी उम्मीद है हमें।
और जब तक यहाँ कोई कोर्ट से निर्णय न हो जब तक यहाँ से हम जाएँगे नहीं।
जाएंगे नहीं। नमस्कार, मैं सतीश शर्मा जाफराबादी, आप देख रहे हैं Jago Hindustan. दोस्तों, जेवर एयरपोर्ट के दूसरे चरण के लिए जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया चल रही है। किसान ज्यादा मुआवजे की मांग कर रहे हैं और प्रशासन मुआवजे के पत्ते नहीं खोल रहा और एयरपोर्ट का निर्माण करने वाली कंपनी की तलाश पूरी हो गई है। जल्दी ही टाटा कंपनी इस पर काम शुरू करने वाली है। बात पहले चरण की कर रहे हैं। पहले चरण के सभी किसान विस्थापित हो चुके हैं, लेकिन कुछ किसान ऐसे हैं जो अभी तक गांव में रह रहे हैं, एयरपोर्ट की जमीन पर खेती कर रहे हैं और अपने हक और अधिकार की लड़ाई लड़ रहे हैं, यानी मुआवजे की जंग लड़ रहे हैं। किसान मुआवजे की जंग के सेनानी हैं, इनसे आप कुछ सीख सकते हैं किस तरह दुर्गम और विषम परिस्थितियों में रहकर प्रशासन की उपेक्षा का शिकार होकर के ये किसान गांव में रह रहे हैं, खुले में, अंधड़ में और बरसात में। क्या इनकी समस्या है, लगातार हम आपको पहले भी दिखाते रहे हैं, लेकिन ये किन किन गांव के कितने किसान हैं जिनका करोड़ों रुपया सरकारी खाते में जमा है और करोड़ों रुपया के लालच को छोड़ करके, यानी करोड़ों रुपया अपना दाव पर लगा करके ये किसान अधिकार और हक की लड़ाई लड़ रहे हैं प्रशासन के खिलाफ। highcourt में इनके मामले चल रहे हैं। किन किन गांव के ये किसान हैं और क्या चल रहा है highcourt में इनके केस का स्टेटस और कितने खेत के लिए यानी कितने मुआवजे के लिए ये जंग लड़ रहे हैं। बुजुर्ग किसान हैं, पति पत्नी हैं और भाई भाई सहित पड़ोसी पड़ोसी मिलकर चार गांव के दर्जन भर से ये किसान ऐसे हैं जो अपने हक और अधिकार की लड़ाई लड़ रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो का लिंक अपने दोस्तों में जरूर शेयर करना ताकि इन किसानों से लोग प्रेरणा लें और किस तरह ये किसान लड़ रहे हैं मुआवजे की जंग। आइए देखें पूरी पड़ताल, विशेष रिपोर्ट Jago Hindustan. jewar airport के लिए पहले चरण में 1334 हेक्टेयर जमीन का अधिग्रहण हुआ था। जेवर के rohi, किशोरपुर, दानतपुर खेड़ा, नगला शरीफ खां, नगला छीतर खां और नगला गणेशी, इन गांव की जमीन का अधिग्रहण हुआ था। इन गांव के परिवार भी विस्थापित हुए थे। 3000 से अधिक किसान जेवर बांगर में विस्थापित हो चुके हैं और 2018 में जेवर एयरपोर्ट की शासन ने अधिसूचना जारी की थी। 2019 में भूमि का अधिग्रहण शुरू हुआ था और भूमि अधिग्रहण 2013 के नियम के अनुसार किया जाना था। जेवर एयरपोर्ट के पहले चरण के दौरान जो भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया शुरू हुई थी, किसानों ने उसका हल्का विरोध किया था। इस संबंध में आंदोलन भी हुआ था और जेवर एयरपोर्ट किसान संघर्ष समिति बनाई गई थी, जिसके नेतृत्व में यह किसान आंदोलन चला था। सितंबर 2019 में rohi गांव में कब्जा लेने गए प्रशासन और किसानों के बीच संघर्ष हुआ था। एसडीएम गुंजा सिंह घायल हुई थी और 50 किसानों के खिलाफ इस संबंध में मुकदमा दर्ज हुआ था। यह मामला कोर्ट में भी चल रहा है।
jewar airport के पहले चरण के किसान जेवर बांगर में विस्थापित हो चुके हैं, लेकिन चार गांव के दर्जन भर से अधिक किसान ऐसे हैं जिन्होंने मुआवजे की फाइल नहीं भरी और प्रशासन ने बिना सूचना दिए ही इनके मुआवजे का पैसा सरकारी खाते में डाल दिया। इन किसानों ने highcourt में वाद दायर कर रखा है। किसानों ने highcourt में जिनको पार्टी बनाया है उसमें जिला प्रशासन, उत्तर प्रदेश सरकार, भारत सरकार सहित एसआईए की टीम और यमुना विकास प्राधिकरण है। इन किसानों का तर्क ये है कि एक ही किसान के जमीन अधिग्रहण और विस्थापन के लिए प्रशासन ने दो अवार्ड घोषित किए, जिससे किसानों को मुआवजा कम मिला। किसानों का तर्क यह भी है कि जिन गांव की जमीन का जेवर एयरपोर्ट के लिए अधिग्रहण होना था उनकी जमीन को शहरी क्षेत्र में घोषित कर दिया गया, यानी जेवर एयरपोर्ट की अधिसूचना जारी होने के चार महीने बाद ही गांव की जमीन को शहरी क्षेत्र में घोषित कर दिया गया और किसानों की आबादी के गांव ग्रामीण क्षेत्र में ही रहे। पंद्रह किसानों के यह दो वाद highcourt में चल रहे हैं और, और इसमें अब 29 जुलाई तारीख लगी है। 29 जुलाई से लगातार माननीय न्यायालय इस मामले में सुनवाई करेगा। जो भी जजमेंट होगा हम लगातार आपको उपलब्ध कराएंगे। अब वो किसान कौन-कौन से हैं जो ये मुआवजे की जंग लड़ रहे हैं, आइए इन्हें भी जानें। चार गांव के ये पंद्रह किसान हैं। सबसे पहले rohi के किसानों की बात करते हैं। rohi के ये किसान हंसराज हैं। इनकी मात्र डेढ़ बीघा जमीन का अधिग्रहण हुआ है जेवर एयरपोर्ट के पहले चरण के लिए और यह मुआवजे की लड़ाई लड़ रहे हैं, यानी ज़्यादा मुआवजे की मांग की लड़ाई ये highcourt में लड़ रहे हैं। पूरे गांव का विस्थापन हो चुका है, लेकिन हंसराज rohi गांव में ही टूटे फूटे झोंपड़ी में रह रहे हैं। rohi गांव के यह दूसरे किसान रामकुमार हैं। इनकी छह बीघा जमीन का अधिग्रहण हुआ है जेवर एयरपोर्ट के पहले चरण में और ये भी मुआवजे की ज़्यादा मांग कर रहे हैं और highcourt में इनका वाद चल रहा है। और rohi गांव के ही यह सबसे बड़े किसान रामस्वरूप हैं। इनकी साठ बीघा जमीन का जेवर एयरपोर्ट के पहले चरण के लिए अधिग्रहण हुआ है। इन्होंने कोई फाइल मुआवजे के लिए नहीं भरी और इनका करोड़ों रुपया सरकारी खाते में जमा है और ये पूरे गांव का विस्थापन हो जाने के बावजूद भी गांव में झोंपड़ी में रह रहे हैं। इनका मकान टूट चुका है और यह अपनी पत्नी के साथ खंडहरनुमा मकान और प्लास्टिक तरपाल की झोंपड़ी में गांव में भी रह रहे हैं। और ये रामस्वरूप की पत्नी सावित्री देवी हैं। दस बीघा ज़मीन इनके नाम है और ये अपने पति के साथ विस्थापित गांव की ज़मीन पर ही रह रही हैं। कई महीने से यह गांव की ज़मीन पर रह रही हैं। कष्ट और विपरीत परिस्थितियों के बावजूद पति पत्नी गांव में ही रह रहे हैं। और ये अगले किसान banvaripur गांव के हैं रामपाल सिंह। इनकी बारह बीघा जमीन का अधिग्रहण हुआ है जेवर एयरपोर्ट के पहले चरण में। यह भी ज़्यादा मुआवजे की लड़ाई लड़ रहे हैं। highcourt में इनका मामला चल रहा है। रामपाल सिंह अपने परिवार के साथ गांव banvaripur में रह रहे हैं, क्योंकि banvaripur गांव का विस्थापन नहीं हुआ है और banvaripur गांव की कुछ ज़मीन rohi गांव में लगती थी जिसका अधिग्रहण हुआ था और रामपाल सिंह भी ज़्यादा मुआवजे की लड़ाई highcourt में लड़ रहे हैं।
अब आपको किशोरपुर गांव के ग्रामीणों से मिलवाते हैं। किशोरपुर गांव के ये पांच ग्रामीण हैं। इनकी लगभग 50 बीघा जमीन जेवर एयरपोर्ट के पहले चरण में अधिकृत हुई है। इन पांचों किसानों ने भी highcourt में प्रशासन के खिलाफ वाद दायर कर रखा है। यह विक्रम सिंह हैं और यह किशोरपुर गांव के बिशन स्वरूप हैं। अपने गांव के अन्य किसानों के साथ प्रशासन के खिलाफ यह भी highcourt में ज़्यादा मुआवजे की मांग को लेकर लड़ाई लड़ रहे हैं। और ये भूप सिंह हैं, गांव किशोरपुर के रहने वाले हैं। इन्होंने भी highcourt में वाद दायर कर रखा है ज़्यादा मुआवजे की मांग को लेकर। और ये अगले किसान किशोरपुर गांव के ही मुकेश कुमार हैं। यह भी गांव में रह रहे हैं और ज़्यादा मुआवजे की मांग को लेकर के इनका भी मामला highcourt में चल रहा है। और ये अगले किसान चूड़ामणि हैं, पूर्व प्रधान हैं किशोरपुर के। इन्होंने भी highcourt में वाद दायर कर रखा है प्रशासन की नीतियों के खिलाफ और भूमि अधिग्रहण 2013 का सही ढंग से अनुपालन नहीं करने के खिलाफ में यह highcourt में जंग लड़ रहे हैं मुआवजे की। ये दयानतपुर गांव के प्रमोद कुमार सिंह हैं। इनकी 10 बीघा जमीन का अधिग्रहण हुआ है जेवर एयरपोर्ट के पहले चरण में। इनके भाई ने मुआवजा ले लिया है, लेकिन ये ज़्यादा मुआवजे की मांग कर रहे हैं। एयरपोर्ट में गई जमीन पर यह खेती कर रहे हैं। इनका भी प्रशासन की नीतियों के खिलाफ मामला चल रहा है highcourt में। और दयानतपुर गांव की यह अकेली महिला चंद्रवती हैं। गांव के अन्य लोगों के साथ इन्होंने भी highcourt में ज़्यादा मुआवजे की मांग को लेकर और प्रशासन की नीतियों के विरुद्ध वाद दायर कर रखा है, जिसमें सुनवाई जल्दी ही शुरू होने वाली है। और ये अगले किसान अजय प्रताप सिंह हैं, गांव दयानतपुर खेड़ा के हैं और ये जेवर एयरपोर्ट किसान संघर्ष समिति के अध्यक्ष रहे थे। इन्हीं के नेतृत्व में ज़्यादा मुआवजे की मांग को लेकर आंदोलन चला था और highcourt में सारे मामलों की यह पैरोकारी कर रहे हैं। इनका भी कहना यह है कि प्रशासन ने गलत तरीके से उनकी भूमि का अधिग्रहण किया और गांव को गलत ढंग से विस्थापित किया, कम मुआवजा दिया, किसानों को चौगुना मुआवजा मिलना चाहिए। अजय प्रताप अपने तीन भाइयों के साथ highcourt में मुआवजे की जंग लड़ रहे हैं और पूरे मामले की पैरोकारी कर रहे हैं। इनके तीन भाइयों की 30 बीघा जमीन का अधिग्रहण हुआ है। यह गांव से तो चले गए हैं, लेकिन मुआवजे की जंग लड़ रहे हैं। और दानतपुर खेड़ा के ही यह दूसरे किसान हरि प्रताप सिंह हैं। अपने भाई के साथ यह भी मुआवजे की लड़ाई लड़ रहे हैं। और दानतपुर खेड़ा गांव के ही यह भानु प्रताप सिंह हैं। अपने भाई अजय प्रताप सिंह के साथ highcourt में मुआवजे की जंग लड़ रहे हैं। ये थे एयरपोर्ट के चार गांवों के पंद्रह किसान जो मुआवजे की लड़ाई highcourt में लड़ रहे हैं। 29 जुलाई से इस मामले में सुनवाई होने वाली है। इस संबंध में जो भी अपडेट होगा हम लगातार आपको उपलब्ध कराएंगे। आप देख रहे थे Jago Hindustan में सतीश शर्मा जाफराबादी। दोस्तों, इस वीडियो का लिंक अपने दोस्तों में जरूर शेयर करना। Jewar airport, फिल्म सिटी, new Noida, new greater Noida, Tappal Bajna, Raya, Mathura urban centre सहित एनसीआर के डेवलपमेंट और खास मुद्दों पर आप रखते हैं ध्यान, तो लगातार देखते रहें Jago Hindustan में सतीश शर्मा जाफराबादी। नमस्कार।